किस तरह से हम बता सकते हैं कि जो ऑफ स्प्रिंग वो मेल होगा या फीमेल, तो ये डिपेंड करता है कि कौन सा स्पर्म आके फर्टिलाइज कर रहा है। जो इजैकुलेशन होता है तो 300 मिलियन स्पर्म रिलीज होते हैं ड्यूरिंग द फर्टिलाइजेशन. तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि एक्स कंटेनिंग स्पर्म अगर आके फर्टिलाइज कर रहा है ओवम के साथ, तो जो जैगोट डेवलप होगा वो उसके अंदर जो क्रोमोसोम कम्बिनेशन होगा 44 प्लस एक्स एक्स का होगा। तो अगर एक्स एक्स कम्बिनेशन है तो यहाँ पर ये फीमेल डेवलप हो रही है या डॉटर डेवलप होगी, क्योंकि ओवम में एक्स के अलावा वाई कम्बिनेशन तो होता ही नहीं है। तो जो ओवम है वो फर्टिलाइज अगर स्पर्म के साथ कर रहा है और यहाँ पे एक्स कंटेनिंग स्पर्म है, तो जो जाइगोट बनेगा वहाँ पे हमें ध्यान रखना होगा ये अल्टीमेटली डेवलप होगा फीमेल में या डॉटर में। उसी तरह से अगर वाई कंटेनिंग स्पर्म फर्टिलाइज कर रहा है ओवम के साथ, ओवम के अंदर कम्बिनेशन क्या होगा, फिर से वही होगा एक्स वाला। तो अगर फर्टिलाइजेशन हो रहा है, जाइगोट बन रहा है, तो यहाँ पे क्रोमोसोमल कम्बिनेशन क्या हो जाएगा, forty four plus X Y, मतलब जो न्यू इंडिविजुअल डेवलप होगा वो मेल होगा या सन होगा। तो ये चीज़ एकदम ध्यान में रखना है कि फ़ीमेल यहाँ पे डिपेंड डिटरमाइन नहीं करेगी कि जो ऑफ स्प्रिंग है या जो नया इंडिविजुअल बन रहा है, बेबी बन रहा है, वो मेल है कि फीमेल। ये डिपेंड होता है मेल के स्पर्म में। अगर एक्स वाला फर्टिलाइज करेगा तो डॉटर होगी और वहीं वाई वाला फर्टिलाइज करेगा तो मेल होगा। तो ये चांस पे डिपेंड करेगा भाई 300 मिलियन स्पर्म में से कौन सा फर्टिलाइज करेगा ये पक्का पता नहीं है। 150 मिलियन स्पर्म जो होंगे वहाँ पे एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट होगा और 150 मिलियन स्पर्म वो होंगे जहाँ पे वाई क्रोमोसोम प्रेजेंट होगा। तो ये चांस पे डिपेंड करता है कौन सा आकर फर्टिलाइज कर रहा है ओवम के साथ, वाई वाला फर्टिलाइज कर रहा है या एक्स वाला।